तो भाई लोग के हालचाल and welcome to my channel. Finally Jawan theatre में रिलीज हो चुका है, जिसे देखने के बाद सिर्फ मैं एक चीज बोलना चाहूंगा, भाई साहब इनक्रेडिबल। जवान स्टारिंग शाहरुख खान, नयनतारा, विजय सेतुपति, दीपिका पादुकोण और दो चार लोग, written and directed by Atlee, जिन्होंने इस मूवी के द्वारा बहुत सारे लोगों को एक मैसेज देने की कोशिश की है और वो क्या मैसेज है वो आपको मूवी देख के पता चल जाएगा। तो भाई लोग चलिए हम स्टोरी आपको बताते हैं विदाउट स्पॉइलर, अब वीडियो में बने रहें। तो स्टोरी है विजय सेतुपति की, जो एक वेपन डीलर है, जिनका नाम है यहाँ पे काली। काली एक वेपन डीलर है जो वेपन सप्लाई करते हैं इंडियन गवर्नमेंट को, like Indian navy, Indian military, Indian air force. और एयरफोर्स के कुछ जवान मारे जाते हैं उस वेपन्स के कारण, because वो वेपन्स परफेक्ट वर्क नहीं करते हैं, और उसके वजह से विक्रम राठौड़ और काली के बीच बहुत बड़ा दुश्मनी शुरू हो जाती है। विक्रम राठौड़ यहाँ पे शाहरुख खान का नाम है, और यही दुश्मनी बुढ़ा जवानी से बुढ़ापा तक चली जाती है। और उसके बाद शाहरुख खान का बेटा, शाहरुख खान बाप बेटे और बहुत सारे चीज यहाँ पे रोल प्ले करते हैं, लाइक अ पॉलिटिशियन पावर भी यहाँ पे इन्वॉल्व है। तो भाई लोग इन सारी चीज़ों मिल के हमें कहानी बहुत ही मज़ेदार देखने को मिलती है और भारत को जागरूक करने की भी कोशिश करती है इसकी स्टोरी। लेकिन कभी कभी मुझे लगता है कि डायरेक्टली भाजपा गवर्नमेंट को टारगेट कर रही है, लेकिन क्योंकि दो हज़ार चौबीस में चुनाव। तो पहले बात कर लेते हैं पॉजिटिव चीज़ों के बारे में। तो एक्टरों का एक्ट परफॉर्मेंस गजब लेवल की वाइब दे रही है। शाहरुख खान का एक्ट परफॉर्मेंस, खास करके बाप का, इनक्रेडिबल लेवल ऑफ वाइब, कहीं से आपको ऐसा नहीं लगेगा कि साला एक कुछ भी कमी दिख रही, कोई कमी नहीं दिख रही, एकदम बवाल मचा रहा है। वहीं विजय सेतुपति का एक्ट परफॉर्मेंस की बात की जाए तो माइंड ब्लोइंग, मतलब भाई को चुम्मा ले लोगे यार, इतना अच्छा विलन का रोल कर रहा है, लगेगा कि साला ओरिजिनल विलन है, कोई बात क्या बात है, मतलब गजब। और वहीं नयनतारा का भी रोल काफी अच्छा है। दीपिका पादुकोण कुछ लंबे टाइम तक है, जिसका रोल काफी सही है, और बाकी लड़कियों का भी रोल बहुत सही प्ले किए हैं, मतलब कहीं से ऐसा नहीं लगेगा कि हमें बोर हो रहा है। ये पूरी मूवी एकदम मजे देने में कामयाब रहती है। अब बात कर लेते हैं कैमियो के बारे में। तो यहाँ पे बहुत लोग बोल रहे थे कि थालापति विजय का कैमियो है, लेकिन क्या थालापति विजय का कैमियो है उसका आंसर मैं आपको नहीं देने वाला हूं। लेकिन हाँ, एक bollywood खतरनाक एक्टर का जरूर कैमियो आपको देखने को मिलेगा और उससे रिलेटेड भी कहानी और उससे रिलेटेड जो ट्विस्ट और टर्न्स हमें देखने को मिलते हैं, भाई साहब एकदम मजेदार। और खास करके सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव चीज़ मैं बोलना चाहूँगा वो है इसके डायलॉग्स, इसके ह्यूमरिस्टिक अंदाज वाले डायलॉग जो पब्लिक को इतने हंसाती है कि इतना सा भी बोर नहीं होता है और पूरी तरीके से पैसा वसूल वाली फील आती है। जिन्होंने लिखा है भाई साहब गजब लेवल का वाइब दे रहा है, नो डाउट भाई साहब एकदम खतरनाक। अब बात कर लेते हैं बी जी एम।
इतना अच्छा बी जी एम है जो फुल चार्जेबल, मतलब रोंगटे खड़े कर देता है, खास करके राजा कुमारी का रैप भाई साहब गजब। और अब बात कर लेते हैं हम म्यूजिक के बारे में। जो इसका म्यूजिक है गाइस वो भी सही लेवल की वाइब दे रही है, लेकिन कुछ कुछ म्यूजिक आपको बोर वाली फील देती है। मुझे एक ही म्यूजिक मजा आता है, रमैया वस्तावैया, उसके अलावा मुझे कोई म्यूजिक उतना सही लेवल की वाइब नहीं दी। अब बात कर लेते हैं सबसे अच्छा और सबसे खतरनाक चीज के बारे में, वो है एक्शन सीक्वेंस। मैं आपको बता दूं, आप थिएटर अगर जाओ तो भाई स्टार्टेड का सीन मिस मत करना। इतना खतरनाक एक्शन सीक्वेंस है कि आपके होश उड़ जाएंगे। मतलब जिस हिसाब से एटली ने अपनी क्रिएटिविटी यहाँ दिखाया है और शाहरुख खान ने जिस हिसाब से अपना परफॉर्मेंस दिया है, माइंड ब्लोइंग। हर एक चीज यहाँ पे छप्पड़ फाड़ के विजुअल, वी एफ एक्स, सी जी आई बवाल लेवल की एक्सपीरियंस देते हुए नजर आती है। और किसी भी प्रकार का यहाँ पे सेक्सुअलिटी जैसी चीज हमें देखने को नहीं मिलती है। मतलब हल्का सा भी ऐसा नहीं लगेगा कि यार छी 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 ये सब क्या दिखा दिया, मतलब प्योर मूवी हम बोल सकते हैं इसे। लेकिन यहाँ पे सबसे अच्छा चीज जो मुझे लगा मुझे वो है शाहरुख खान का ड्यूल रोल, और मेरे ख्याल से सब लोग को वही पसंद आया रहेगा। बाप और बेटे का ड्यूल रोल भाई साहब मतलब इनक्रेडिबल लेवल की वाइब दे रही थी। कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा था कि अरे यार ये सब क्या चीज़ें दिखा दी, मतलब माइंड ब्लोइंग। अब बात कर लेते हैं स्क्रीन प्ले के बारे में। स्क्रीन प्ले फुल अट्रैक्टिव है, first half and second half दोनों ही फुल इंगेजिंग है पूरी तरीके से, और कहीं से भी आप बोर नहीं होगे। आपको थिएटर छोड़ के जाने का कहीं मन नहीं करेगा, सीट छोड़ के जाने का मन नहीं करेगा, और आपको ऐसा लगेगा कि, कि भाई साहब मूवी खत्म क्यों हो गया। मतलब गजब लेवल की वाइब दे रही है भाई साहब, गजब। और पब्लिक इस हिसाब से चिल्ला रही थी जिस हिसाब से वो, वो साला इसके अलावा कोई मूवी देखा ही ना उन्होंने। मैं आपको बताना चाहूंगा ए शाहरुख खान का one of the best movie है, मतलब अब तक का सबसे अच्छा मूवी मैं इसे बोलना चाहूंगा। हर एक तरफ से सही दे रहा है हर एक चीज। और गाइस सबसे अच्छी चीजें जो भी यहाँ पे मुझे लग रही है वो है इसका इमोशन। जिस हिसाब से इसका इमोशन और फैमिली के सेंटिमेंट्स और कई कई चीज़ें हमें देखने को मिलती है, साथ ही अपने इंडियन गवर्नमेंट का लैक्स मतलब कमियां और किसानों के प्रति सहानुभूति काफ़ी अच्छा है, नो डाउट। अब बात कर लेते हैं ये मूवी का जो बजट है वो तीन सौ करोड़ है, और मेरे ख्याल से ये मूवी देखने के बाद ये मूवी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर जाएगी। मैं अपने आजू बाजू वालों से पूछ रहा था तो वो एक ही चीज़ बोल रहे थे कि आज तक मैंने ऐसा मूवी नहीं देखा है, और शाहरुख खान का जो रोल है नो डाउट बहुत सही लेवल की वाइब दे रही है। सो गाइज ये पॉसिबिलिटी है कि जवान टू भी हमें देखने को मिल सकता है। होप गाइज वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूले। लास्ट में यही बोलना चाहूंगा, ऑल ओवर मूवी गजब लेवल की वाइब दे रही है, सो आपको एक बार जरूर देखना चाहिए। शुक्रिया।